टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh में अब द्वितीय चरण के मतदान का समय बहुत नज़दीक आ चुका है। प्रत्याशी हर घर पहुंच रहे हैं, क्षेत्र में पहुंच रहे हैं और जनता के पास हर समस्याओं का समाधान करने का आश्वासन दे रहे हैं, क्योंकि अब प्रत्याशियों को क्षेत्र में ही मिल पाना संभव हो पा रहा है, क्योंकि क्षेत्र के अलावा अब प्रत्याशी घर और अन्य जगह पे नहीं मिल पा रहे हैं, जनता के बीच मिल रहे हैं, क्योंकि अब बहुत कम समय बचा है, क्योंकि द्वितीय चरण का मतदान एक जुलाई को होना है। तो हमारे साथ वार्ड क्रमांक आठ रीवा जनपद क्षेत्र का ये वार्ड क्रमांक आठ शहर से लगा हुआ पूरा क्षेत्र, आज हमारे साथ एक प्रत्याशी हैं। हम जानेंगे कि किस तरह की समस्याएं क्षेत्र में हैं और कौन से मुद्दों को लेकर वो जनता के बीच जा रहे हैं। तो पहले तो आपका क्या नाम है?
रूपा सीपी सिंह।
रूपा सीपी सिंह, किस तरह की क्षेत्र में जिस तरह का आप जा रही हैं, किस तरह का कैंपेन चल रहा है और किस तरह का लोगों का समर्थन किस तरह मिल पा रहा है?
लोगों का समर्थन तो हो गया सही ही है, ध्यान दे ही रहे हैं।
हाँ।
बस उनकी समस्याएं बिजली, कुछ लोगों की समस्याएं हो सड़क की हैं और कुछ घरों की समस्याएं हैं, उनको सुविधाएं नहीं मिल रही।
हम्म।
वहाँ से तो सरकार तो सुविधा दे रही, लेकिन उन तक नहीं पहुँच रही है सुविधाएं उनकी।
ठीक है कि जिस तरह की घरों की समस्या सरकार द्वारा आवास योजना को लेकर तमाम तरह के प्रयास किए जा रहे हैं, तो लेकिन गांव में जिस तरह कहना है आपका कि गांव में इस तरह की सुविधाओं का लाभ नहीं मिल पा रहा है, तो इन सारी समस्याओं को लेकर क्षेत्र में जो समस्या बनी हुई है वार्ड क्रमांक आठ में, पहला तो जिस तरह से समस्याएं आप देखती हैं, लोगों के बीच जब जाती हैं तो लोगों का जन समर्थन किस तरह होता है, कि वो किस तरह बताते हैं कि आपको अगर चिन्हित होती हैं तो आप उनकी समस्याओं का समाधान करेंगे?
बिल्कुल पूछते हैं, अगर हम आपको देंगे, हम आपकी मदद करेंगे तो अगर आप मेरी भी मदद करिए। तो मुझे बिल्कुल आप मेरा ध्यान दीजिए, हम आपका देंगे। एक बार करिए, चुनिए, जो भी आपकी समस्याएं हम दूर करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि बड़ा क्षेत्र होता है, कैंपेन हर जगह पहुंच पाना, हर घर पहुंच पाना एक कठिन काम होता है।
ठीक।
हर जगह क्या पहुंच पा रही हैं?
हाँ, थोड़ा बहुत होगा कहीं छूटा और बाकी तो पहुँच ही रहे हैं।
लगभग
लोगों की समस्याएं देख ही रहे हैं कि उनकी क्या समस्याएं हैं।
जिस तरह, हाँ, तो क्योंकि एक क्षेत्र होता है, आपसे शहर से लगा हुआ क्षेत्र है, प्रतिद्वंदता किस तरह की मानते हैं, कौन से लोग हैं जिनसे और प्रतिद्वंदता मानते हैं जिनका क्षेत्र में पहले से अनुभव रहा है?
जी। तो गए उन लोगों का ठीक ही है।
हाँ, लगभग मैंने कि ये कहना कि सीधे तौर पे कि लोगों की प्रतिद्वंदता जिस तरह है, लोगों का इम्पैक्ट अच्छा मिल रहा है, लोगों का जन समर्थन अच्छा मिल रहा है।
क्या मिल रहा है? हाँ।
अगर आपको जनता चुनती है तो आपकी प्रमुख सम, प्राथमिकता कौन होगी जो क्षेत्र में आप जिसको मानेंगे?
पानी होगी, बिजली होगी और जो जिन लोगों की समस्याएं घर की है तो उनकी उनको दूर करेंगे, बस उनकी समस्याएं ध्यान देंगे।
हम्म, हाँ, ठीक है।
जी।
हमारे साथ पूर्व क्षेत्र वार्ड क्रमांक आठ के पूर्व जनपद सदस्य भी हैं, हम उनसे जानेंगे कि किस तरह की कैंपेन है अब, क्योंकि पुराना अनुभव रहा है, राजनीतिक अनुभव रहा है, तो अब क्षेत्र में किस तरह का अनुभव करते हैं?
जी, हम पन्ना लाल सिंह हैं, पूर्व जनपद सदस्य, वार्ड क्रमांक आठ से।
हम्म हम्म
मैं सीपी रूपा सिंह को भी वार्ड क्रमांक आठ से चुनाव में उतारे हैं। चारों चारों पंचायतों में इनका भ्रमण कराते हैं और इनका जब जाते हैं तो इनको लोग बड़ा पसंद करते हैं। और दूसरी बात यह है कि इनके साथ में चारों पंचायतों के आदमियों का सहयोग मिल रहा है। और जो जनता उनसे बात करती है, मेरे सामने मैं बताता हूँ कि जब ये जीत के जाएंगी तो जो आपका काम होगा ये काम करेंगी, जैसे हैंड पंप है, पानी है, बिजली है, सड़क है, हैं, ये सारी काम आपके सब होंगे इनके द्वारा। अब मैं स्वयं करवाऊँगा क्योंकि मैं पूर्व जनपद सदस्य हूँ।
हम्म
<coughs> मैं इनके साथ में प्रचार कर रहा हूँ।
ठीक है। क्षेत्र में समस्याएं जिस तरह, क्योंकि आप पुराने जनपद सदस्य रहे हैं, इसी वार्ड से रहे हैं, तो पहले के और आपकी समस्याओं में अंतर किस तरह देखते हैं?
जी। समस्याएं में अंतर ये हो रहा है कि पहले दूसरे उससे चल रहे थे, अब दूसरे भाव से चल रहे हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
और समस्या बताते हैं लोग तो उनके बाद समस्या को हम सुलभ करवाने के लिए बात भी दे रहे हैं कि मैं जीत के ले जाऊंगा तो बाढ़ भर ही नहीं, मैं इन्हें आगे ले जाऊंगा।
हम्म।
जब अभी तो चार पंचायत का चुनाव इनका हो रहा है, जब ये जीत के जाएंगे तो पूरे ब्लॉक के अध्यक्ष बनाऊंगा।
हम्म। हम्म।
जब ब्लॉक का पूरा अध्यक्ष बना दूंगा तो पूरे ब्लॉक का कार्य होगा, जो चाहेंगे जनता वो काम कराऊंगा।
बिल्कुल।
सड़क है, पानी है, नल है, हैंड पंप है, रोड है, सब इनके द्वारा मैं जब अध्यक्ष बना दूंगा तो पूरा काम ब्लॉक भर का कराऊंगा। जो पंचायतों में कमियां हैं उनको पूर्ण करूंगा।
बिल्कुल। अ, कितनी पंचायतें हैं इस क्षेत्र में?
पच्चीस पंचायत, पच्चीस पंचायत पंचायतें।
मैंने बात क्रमांक आठ में जनपद क्षेत्र में चार पंचायत मतलब आठ गांव हैं।
नहीं, हमारे वार्ड में चार चार पंचायतें हैं, आठ गांव हैं जी।
तो कैंपेन पूरा हो चुका है लगभग हर जगह, क्या आप पहुंच गए प्रत्याशी?
हाँ, हम पहुंच रहे हैं, दो दो बार पहुंच गए और सब आश्वासन दे रहे हैं कि मैं इनको जिताऊंगा और मेरा जो काम होगा आप कराएंगे कि नहीं, तो मैं कहता हूं कि काम अच्छी तरह से होगा जब जिताएंगे।
हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म ठीक है।
यही।
हमारे साथ और भी कुछ लोग हैं, हम जानेंगे कि किस तरह की समस्याएं क्षेत्र में जाने से यहाँ पे समझ में आती है। अ, क्या नाम है आपका?
तरुणेंद्र सिंह।
आप भी एक राजनीतिक में एक अनुभव रहा है, किस तरह की समस्याएं वार्ड क्रमांक आठ में जनपद क्षेत्र में अगर देखते हैं आप?
यहाँ गरीबों को के लिए बहुत सारी समस्याएं हैं, जैसे रोड, पानी, बिजली, आवास, शिक्षा की सुविधाएँ नहीं है, हॉस्पिटल नहीं है।
हम्म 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 हम्म
ऐसी सारी बहुत सारी समस्याएँ हैं।
तो किस तरह की प्राथमिकता होगी अगर चुनाव जीतने के बाद, कौन सी प्रमुख मुद्दे होंगे जिनको लेकर आप जनता के बीच जाएंगे कि ये चीज़ें अब समाधान में होंगी?
हमारा, हमको अगर चुना जाता है, हमारी बहू चुनाव में मैदान में है रूपा सिंह, अगर उनको जीत मिलती है तो हम उन लोगों का प्रयास रहेगा कि गरीबों के जो समस्याएं रोड की, बिजली की, पानी की, स्कूल की, शिक्षा की, जो भी समस्याएं हैं, जितना प्रयास हो सकेगा उनके लिए करेंगे।
हाँ हाँ। हम्म, हम्म। किस तरह का जन समर्थन मिल रहा है लोगों के बीच, जिस तरह जा रहे हैं, किस तरह का लोगों की फीलिंग समझ में आ रही है और किस तरह का जन समर्थन आपको मिल पा रहा है?
जन समर्थन बहुत अच्छा मिल रहा है। लोगों को आशा है कि अगर ये इनको चुनाव चिन्हित होगा, विजय मिलेगी तो ये हमारे लिए काम करेंगे, गरीबों के लिए काम करेंगे, ऐसा लोगों का विचार है।
विचार है।
ठीक है, हमारे साथ और भी कुछ लोग हैं, क्या देखते हैं किस तरह का क्षेत्र में किस तरह का इम्पैक्ट देख रहे हैं और जनताओं, जनता के बीच में किस तरह का अनुभव देख रहे हैं?
<clears throat> जनता के बीच में अनुभव अभी अभी प्रेजेंट टाइम अच्छा है और लोग उम्मीद कर रहे हैं कि इन, इन, जो भी ये कार्य करेंगे अच्छा करेंगे, विश्वास दिलाएंगे, गरीबों की भलाई करेंगे और सारी समस्या पूर्ण करेंगे।
ठीक है, हमारे साथ कुछ युवा भी हैं, हम जानेंगे क्योंकि रोजगार एक प्रमुख समस्या है, ये क्षेत्र में किस तरह देखते हैं रोजगार को लेकर?
रोज़गार भी एक यहाँ थोड़ा मतलब कम है, पर हमारे हिसाब से हमारे जो सर हैं तो वो यदि जनपद में आ जाते हैं तो उनके मतलब अच्छा काम करेंगे हमारे लिए।
हम्म, हम्म। मतलब ये उम्मीद है कि अगर ये च- जनता इनको चुन के लाती है तो इस तरह की युवाओं संबंधी सभी तरह की समस्याओं का समाधान होगा।
हाँ बिल्कुल होगा।
और क्षेत्र में और सारी समस्याएं किस तरह की देखते हैं?
क्षेत्र में भी है, पानी की पानी की भी है, सड़क भी कुछ ख़राब हैं, तो उम्मीद है कि हमारे सर सब अच्छा करेंगे और पहले भी किए हैं कुछ।
ठीक है, ठीक। आप क्या कहेंगे क्षेत्र में किस तरह की समस्याएं हैं और जिस तरह का जन समर्थन लोगों के बीच मिल रहा है?
हमें ऐसा लगता है कि रूपा सीपी सिंह जो चुनाव मैदान में हैं,
हम्म,
उनका राजनीतिक कैरियर पहले भी अच्छा रहा है। इसके पहले उनको ग्राम पंचायत में सफलता मिली है।
हम्म,
वो अपने रीवा ब्लॉक में उनकी ग्राम पंचायत नंबर एक पे रही है विकास के मामले में, और जो विरोधी रहे हैं उनका भी कहना है कि इनका कार्य बहुत अच्छा था, इसलिए वो सारे लोग जो है आज साथ में हैं और उनको आशा है कि यदि ये जीतेंगे तो पूरे क्षेत्र का बहुत अच्छा विकास होगा।
हम्म, हम्म। विरोधी की बात की, किस तरह की प्रतिद्वंदता अगर देखें वार्ड क्रमांक आठ में तो किससे मानते हैं आप?
ऐसा तो लगता है कि इनके लड़ाई में दूसरा बहुत पीछे है,
हाँ हाँ।
इनके लड़ाई में कोई आ नहीं रहा है, ये बहुत आगे हैं, ऐसा क्षेत्र में देखने को मिल रहा है।
ऐसा प्रभाव बन रहा है।
हाँ,
जी।
बिल्कुल। तो सीधे तौर पे कि बहुत अच्छा जन समर्थन लोगों के बीच मिल रहा है, जैसे लोगों की जिस तरह की समस्याएं हैं, सीधे तौर पे ये कहना है कि अगर हमें जनता चिन्हित करती है, हमें चुनती है, तो तमाम समस्याओं को लेकर हम जनता के समस्याओं को लेकर जनपद क्षेत्र में जाएंगे और उनका समाधान होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।